नमस्कार आप देखरेया नेशन भारत और मैं हूँ मनोच चतुरविली 23 मार्च को पत्ना के कुर्जी से 12 विदेशी एक मस्जिद से पकड़े जाते हैं वहाँ के लोकल लोग सुचना देते हैं पुलिस को, पुलिस मौके वारदात पे पहुंचती है और 12 विदेशी जो हैं पकड़े जाते हैं उसी दिन उन विदेशीों ने कहा था पुलिस के सामने और मीडिया के सामने जो बयान दिया था कहा था कि हम दिल्ली होते हुए यहां तक पहुंचे हैं पुलिस उनको कॉरेंटाइन करने के लिए भेज देती है और अभी तक वो कॉरेंटाइन में है लेकिन जब परसों से तब्लिकी जमात में जब करीब करीब अभी तक यह है कि 261 लोगों को वहां से निकाला गया है जिसमें 24 अभी तक पॉजेटिव पाए आई हैं वहां से इनको निकाला गया है जो अभी खबरें मिल रही है उसके हिसाब से जो है उसके हिसाब से अभी तक जो है देवबन से भी कुछ लोग पाए गए हैं जो वहां से तबलीगी जमाज से जो हैं वो देवबन गए थे और इंडिया भारत के विभिन प्रदेशों में वहां से विदेशी गए हैं फिर कुछ लौटे भी हैं सरकार ने आदेश कर दिया है कि हम भीजा को उनके भीजा को हमने सस्पेंट कर दिया सबसे बड़ी बात यह है कि जब 23 मार्च को कुर्जी से 12 विदेशी पकले जाते हैं सरकार बिहार सरकार को सुछना मिलती है दिल्ली तक सुछना पहुंचती है फिर 26 मार्च को अंडमान में तवलीकी जामात में ही पहुचा हुआ एक बंदा है वो जब पहुंचता है अंडमान तो वो पॉजिटिब पर जाता है करोना से अंडमान सरकार जो है तुरंद Batt Prime को भरकर करीब 2361 लोग आज सुबह तक ले जाए जा चुके हैं कॉरंटाइन करने के लिए सबका चेक हो रहा है लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें से जो निकलती है कि आखिर चूक हुई कहां किस से चूक हो गई क्या ये पूरे बिदेशी जो भारत के विभिन राजियों में लो ही है वो सब पॉजेटिव है और सब लोग वहां आये थे तब्लीकी जामात में आये थे आखिर दोस कहां हो गया कहीं क्या भारत इस तब्लीकी जामात से community के तरफ तो नहीं बढ़ रहा है Corona का जो वाइरस है वो भारत में community के तरफ तो नहीं बढ़ रहा है क्या हम संख्या कम होनी शुरू हो गई थी कल तक संख्या कम हो रही थी लेकिन अचानक ये जो तबलिकी बम फूटा संख्या अचानक बड़े स्पीड में बढ़ी है और यही सक्ख हो रहा है जो हमारे डॉक्टर है जो हमारे और भी एक्सपर्ट हैं उनको ये सक्ख हो रहा है कि क्या हम community के तरफ बढ़ रहा है सिवान में जितने लोग पाए गए हैं वो भी तबलिकी जमाज से लोटे गा है गुपाल गंज में कुछ लोग मिले है यहाँ तक की अररिया में लोग मिले है पत्ना के खेमनी चक्षे लेके कुछ इलाके हैं जो complete seal कर दिये गए हैं तो आखिर चूक हुई कहां दिल्ली पत्ना से जब दिल्ली चले तो 2163 अभी तक कॉरंटाइन करने के लिए भेज दिये गए हैं जिसमें 24 positive पाएगा हैं अभी तक कहीं न कहीं भारत को इस करोना बंग के विसफोड से तहस नहस करने की किसी की साजिस तो नहीं पूरे देश को विचार करना होगा इस पर सरकार को विचार करना होगा इसलिए हमेशा कहते हैं कि समाजिक दूरी बनाईए घरों में रहिए मुद्दा ये नहीं है कि तवलिकी जमात में कितने लोग थे तवलिकी जमात के जो मुखियां है साध मौलाना साध उन्होंने पिछले सुक्रवार को एक आडियो टेप जारी किया और कहा कि नहीं मस्जिदों में आना है नमाज पढ़ना है हमें कौन रोक सकता है यह आडियो टेप उनका जारी हुआ और यह और नमाजों उनिति पीधर करो और यह मौका मस्जिदों को आबाद करने का है जो शुर्वसार mm कि यह वकामस्यदों को आबाद करने का, ये इन बातों में आजाना के लिए मस्यदों छोड़ दो, क्योंके हालात इस अश्सक के ऐसे हैं अचोर्छ के अज़ादको मस्यद बढ़ाने, passado Collinकी के अज़ादकों को दाव़त देने के अस्बाव हैं, ये बचाओ के असबाब नहीं है, ये हलाकत के असबाब है, हलाकत के असबाब है, वो तो अल्ला मुझे माफ फर्माए, जिनकी आकलों पर गेरों का तसल्ट होता है, वो उनको ये मशहरे देते हैं, कि आप मस्जिदे बंद कर दिये, ताके लोग जमाना हों, अरे, नहीं शु जो अल्ला की तरब से सबसर्ते बड़ और अजाब है, सबसर्ते बड़ अजाब है बारशक का लुखना, जिस से सिर्फ इंसान नहीं, बलकि हर मखलोग हलाकत की तरब जाती है, कि पाज़को अल्ला ने हर जानदार के लिए हैत का दरिया बनाया है, इसलिए इससे बड़ा कोई नहीं है इस अज़ाब कोई नहीं है इस अज़ाब को हटाने के लिए कि औरतों को, बत्चों को, जानवरों को, बक्रियों को, बेलों को, भेसों को, हुटों को सब को साथ लेकर आओ मेजान में कि अल्वा तु इनकी वज़ा से इसलाब को हटा दे ये तरी मुखलुक है, हाँ तो मैंने आज़ किया कि ये मौका मस्ज़ों को छोड़ने और बिखरने का नहीं है क्यों इस बात पर यकीन आ गया कि हम मिलेंगे तुम बिमारी प्हे लेगी इसका यकीन क्यों नहीं है कि हम आवाई की जिस्ट पर जमा होंगे तो आला इन हलकों पर फरिष्टों को नाजिल करेंगे और फरिष्टों के नजूल से दुनिया के अंदर सुकून राहत क्यों कि आप जानते है कि फरिष्टों का नजूल असल सकीना है फरिष्टों का नजूल असल सकीना है ना उनके प्चेरे चमक रहे दिश्राओं की तरह घोड़ी उचलने लगी जाया सो रहा था मुझे ख्याल हुआ कि गोड़ी विड़क रही इस बादल के आने के वज़े से ऐसा नहीं कि मेरे बच्छे को कुछलने आज मैं एह उस्याद पढ़ते रहते पढ़ते रहते रहते यार बीमार्य को रोगने के लिए आमाल शुड़ाने को कह रहे और वहां आप प्रिष्टों को सब को दिखाने के वास्ते बादा करें उसे कुरान पढ़ते रहते पढ़ते रहते अब आप बताईए कि जब मक्का मदीना बंध है देश की और मस्जिदे बंध हैं गुरद्वार चेती क्यों नहीं वाद पूलिस का पहरा लगा दिया गया मजनु का टीले मजनु का टीले पर जो गुरद्वारा है उसे बंध कर दिया गया है उसे संट्राइज किया जा रहा है उसके बगल में ही है सबसे बड़ी बात जो है कि अभी अभी जो खबर आ रही है मौलाना के गिरफतारी के लिए भारत सरकार ने आठ टीमो का गठन कर दिया गया गठन कर दिया है जिसमें डीजीप लेवल के अधिकारी सामिल है और पूरे देश में मौहम्मद साद की गिरफतारी के लिए चापे पड़ रहा है जो करेंट निज अभी पहुच रही है यूपी से 89 बिदेशी पकड़े गए हैं आज अभी तक उन यूपी से 89 बिदेशी पकड़े गए हैं सब को करंटाइन करके उनका टेस्ट किया जा रहा है और सबसे बड़ी बात जो है कि तबलीकी जामात जो है वहां से 2361 लोगों को निकाला गया है अभी तक और अभी भी कुछ लोग वहां पे हैं जिनको निकालने का काम मेडिकल टीम से लेके प्रशाशन लगा हुआ है बसे खड़ी हैं उनके निकालने का काम चल रहा है संकट कहीं न कहीं बिहार के उपर भी दिख रहा है क्योंकि बकसर से लेके बिहार के करीब करीब 18 जीलों से देड़ सो से ज़्यादा लोग तबलीकी जामात में सामिल होने गए थे सरकार ने तबलीकी जामात पे बैंड लगा दिया आखिर ये सब करने का अभी क्या उचित्य हो गया पहले भी किया जा सकता था लेकिन चूप कहीं न कहीं हुई है सरकारों से इस पूरी खबर पे नेशन भारत की नजर बनी हुई है नेशन भारत चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज़दी कोई सुझाओ हो तो हमें अवश्य लिखें नमस्कार लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नेशन भारत को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए